हे गाइस तो मैं अभी थोड़ी देर पहले ही aankh micholi नाम की एक मूवी देख कर आया हूँ। और सच बताऊँ यार, ये मूवी मैं तीन दिन से देखने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन आज एक शो मिला जो चला पूरा। मतलब कल तो मैंने ऑलमोस्ट टिकट भी खरीद लिए थे, लेकिन दस लोग नहीं हो पाए तो थिएटर ओनर ने थिएटर ही शो ही कैंसिल कर दिया और वो शो भी चालू नहीं हो पाया था। वरना कल मैं आई थिंक सात बजे के आसपास से शो देखने गया था, लेकिन वो शो कैंसिल हो गया था। आज फाइनली मैंने ये शो देख लिया है। किस्मत से दस लोग हो गए थे तो ये मूवी देखने का मौका मिल गया, वरना ये मूवी तो मुझे ऐसा लग रहा था कि बिना देखे ही थिएटर से उतर जाएगी। इसके शायद शो भी चले होंगे या नहीं, कितने का बिजनेस करा होगा, ये तो बहुत बड़ी बात है, सोचने लायक बात है, क्योंकि सोनी ने इतना पैसा डाल के इस मूवी को बनाया है और मेरे ख्याल से रिकवरी के नाम पे कुछ भी नहीं हुआ होगा। जहाँ तक बात है इसकी कहानी की, तो कहानी कुछ ऐसी है कि रोहित पटेल नाम का एक लड़का रहता है, इसका रिश्ता जाता है पारो नाम की एक लड़की के लिए। पारो जो कि रात को उसको दिखता नहीं है, रोहित के अलग इशूज़ रहते हैं। इन सभी परिवार में किसी ना किसी चीज़ को, हर इंसान को किसी ना किसी चीज़ का इशू है। अब ये इशू क्या रहते हैं, इनके कारण क्या भसड़ मचता है और क्या कुछ होता है, यही सब हमें इस मूवी में देखने को मिलता है। अगर मैं इसके स्क्रीन प्ले की बात करूँ तो पर्सनली मुझे इस मूवी का स्क्रीन प्ले कुछ खास पसंद नहीं आया, क्योंकि जिस तरह से मूवी स्टार्ट होती है, अपनी पूरी सिचुएशन को स्टैब्लिश करती है, हमें कैरेक्टर से मिलाया जाता है, बताया जाता है ये कैरेक्टर्स किस तरह के हैं, किस तरह की लाइफ इनकी है, किस तरह की लाइफ ये जीना चाहते हैं और इनकी लाइफ में कितना कुछ you know भसड़ चल रहा है। वो सब इतना अच्छा नहीं है कि हमारे स्टार्टिंग से इस मूवी में कोई कनेक्शन बन पाए और हम जानना चाहें कि बाकी क्या होने वाला है और कैसे होने वाला है। फिर जिस तरह से मूवी आगे बढ़ती है, अपनी पूरी सिचुएशन को एक्सप्लोर करती है, वो सारी चीज़ें देखने में भी मुझे पर्सनली कुछ खास मजा नहीं आया है, क्योंकि इन सारी चीज़ों को इतने ज़्यादा अच्छे से लिखा और डेवलप नहीं किया गया था कि हम पूरी टाइम इस मूवी में इन्वेस्ट रह पाएँ और जानना चाहें कि बाकी क्या होने वाला है और कैसे होने वाला है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। जहाँ तक बात है कैरेक्टर डेवलपमेंट और कैरेक्टर्स के बीच का डायनामिक्स की, किसी भी कैरेक्टर में इतनी जान नहीं है कि हम उन कैरेक्टर्स के साथ कनेक्ट हो पाए। जो कैरेक्टर्स के बीच का डायनामिक्स है वो भी मुझे कुछ खास पसंद नहीं आए। कॉमेडी की बात मैं डेफिनेटली नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि कॉमेडी काफ़ी सब्जेक्टिव चीज़ होती है, शायद आप लोगों को हंसी आ जाए, लेकिन पर्सनली मुझे तो हंसी नहीं आई। जहाँ तक बात है ट्विस्ट एंड टर्न्स की, ट्विस्ट एंड टर्न्स के नाम पर आपको इस मूवी में कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। ये पूरी मूवी काफ़ी ज़्यादा प्रेडिक्टेबल क्लीशे में लिखी गई है और भी काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हैं यार इस मूवी में, जिन पे बात करने गया ना ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा बन सकता है, लेकिन मैं उन सारी चीज़ों पे बात नहीं करना चाहता हूँ क्योंकि मेरे हिसाब से लोगों ने इस मूवी को इग्नोर कर दिया है, तो शायद इन प्रॉब्लम से फ़र्क ही नहीं पड़ता होगा और जो भी लोग मूवी देखने वाले हैं उन्हें शायद ये प्रॉब्लम्स इतनी you know भयानक लगें कि वो शायद इंटरवल में इस मूवी को छोड़ दें। जहाँ तक बात है एक्टिंग की, Abhimanyu का काम काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, सच में काफ़ी ज़्यादा ख़राब है उनका काम। आ, मुझे पर्सनली समझ नहीं आ रहा है कि उनको बैक टू बैक इतनी मूवीज़ कैसे मिल रही हैं। अभी कुछ दिनों पहले उनकी एक मूवी आई थी जो कि सोनी ने ही प्रोड्यूस करी थी और अभी ये मूवी आई है। मुझे समझ नहीं आ रहा उनको मूवीज़ कैसे मिल रही है, लेकिन सच में उनका काम काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। बाकी के जो एक्टर्स हैं उनका काम ठीक ठाक ही है। जहाँ तक बात है डायरेक्शन और एडिटिंग की, डायरेक्शन सच में काफ़ी ख़राब है। डायरेक्टर ने जिस तरह से मूवी बनाई है ना, वो इतनी ज़्यादा you know एक ओल्ड एज मूवी लग रही थी मुझे, ऐसा लग रहा था ये सारी चीज़ें इतनी ज़्यादा बार हमने देख रखी हैं कि कुछ इंटरेस्टिंग फील ही नहीं हो रहा था। जो एडिटिंग है वो भी मेरे ख्याल से काफ़ी बेटर हो सकती थी।
जहाँ तक बात है प्रोडक्शन क्वालिटी की तो वो भी ठीक ठाक ही है। तो ओवरऑल मुझे तो पर्सनली ये मूवी कुछ खास पसंद नहीं आई है। मुझे मेरा पूरा पैसा अगर वापस रिफंड मिल सकता है तो मैं चाहूँगा रिफंड मिल जाए, क्योंकि सच में यार ये मूवी सच में काफ़ी ख़राब है, थिएटर लायक तो बिल्कुल भी नहीं है। और मैं शायद फ़ोन वगैरह पे भी ये मूवी प्रेफर नहीं करता, लेकिन आज मैंने ये मूवी फाइनली देख ली है तो मैं तो ये मूवी बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगा। लेकिन फिर भी अगर आप लोगों को ये मूवी देखनी हो तो आपको कौन ही रोक सकता है। और अगर आप लोगों ने मूवी देख ली हो तो मुझे कॉमेंट्स में ज़रूर बताना कि आपको ये मूवी कैसी लगी। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।